हेलो एवरीवन, कैसे हो? शायद आप अच्छे होंगे। गाइस आज मैं आप लोगों के सामने क्लास 10th का MODEL PAPER इतिहास का लेकर आया हूँ, जो आपके लिए बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो चलिए गाइस मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ और बिना देरी करे जो क्वेश्चन को मैं सॉल्व करता हूँ। तो आप यहाँ देख सकते हो गाइस कि सेकेंडरी स्कूल एग्जामिनेशन और 2022 एनुअल जो है और इतिहास का जो है आज हम लोग MODEL PAPER करेंगे। क्लास 10th के लिए है ये, क्लास 10th के लिए है। आ, तो 10th क्लास जो है 10th क्लास के लिए इतिहास। तो आप सभी लोग जानते हैं कि MODEL PAPER हमारे लिए कितने इंपॉर्टेंट है। जो भी एग्जाम में आ, मेरे क्वेश्चंस आते हैं MODEL PAPER के अकॉर्डिंग ही आते हैं। तो गाइज चलिए हम शुरू करते हैं आज का सेशन। तो चलिए देख रहे हैं आप, पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि मार्क्स ने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में किस पुस्तक की रचना की जिसे साम्यवादियों का बाइबिल कहा जाता है। ऑप्शन जो है आपके सामने यहाँ दिया है साम्यवादी घोषणा पत्र, ऑप्शन बी दिया है दास कैपिटल, ऑप्शन सी दिया है द जर्मन आइसोडियोलॉजी और ऑप्शन डी दिया है वर्ग संघर्ष। तो इसका राइट आंसर क्या हो सकता है गाइज? तो मार्क्स ने अठारह सौ सड़सठ ईस्वी में किस पुस्तक की रचना की जिसे साम्यवादियों का बाइबिल कहा जाता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, यानी दास कैपिटल को कहा जाता है। ठीक है, चलिए हम सेकंड क्वेश्चन पे चलते हैं। दो नंबर क्वेश्चन की वार एंड पीस किसकी रचना है? वार एंड पीस किसकी रचना है? ऑप्शन दिया है आपके सामने कार्ल मार्क्स, ऑप्शन बी दिया गया है टॉल्स रॉय, ऑप्शन सी दिया गया है दोस्तोवस्की, ऑप्शन डी दिया गया है एंजल्स। तो इसका राइट आंसर आप मुझे दे सकते हो कि वार एंड पीस किसकी रचना है। चलिए, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी टाल्स रॉय के, टॉय के द्वारा, सॉरी टाल्स टॉय के द्वारा जो है ये वार एंड पीस की रचना की गई थी। चलिए आगे क्वेश्चन हम देख लेंगे। कार्ल मार्क्स का जन्म कब हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म कब हुआ था? कहाँ, सॉरी, कहाँ हुआ था? इंग्लैंड में हुआ था या जर्मनी में हुआ था या इटली में हुआ था या रूस में हुआ था? इसका राइट आंसर दे सकते हैं आप मुझे कि कार्ल मार्क्स का जन्म कहाँ हुआ था? इंग्लैंड, जर्मनी, इटली या रूस में हुआ था। चलिए इसकी राइट आंसर हो जाएगी जर्मनी में हुआ था, ऑप्शन नंबर बी। गाइज अगर आप पहली बार इस चैनल पे आए हो तो इस चैनल को सबसे पहले क्या कर लो, आप सब्सक्राइब कर लो और साथ में अगर वीडियो को लाइक नहीं किए हो ना तो जरूर आप एक लाइक कर लो और साथ में क्या करना है आपको अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर भी कर देना है। तो अगर आप मेरा वीडियो देख रहे हो तो आप अपने दोस्तों के पास शेयर कर दो, पहले तो लाइक कर दो और अपने दोस्तों में इस वीडियो को शेयर कर दो, क्योंकि 45 मार्क्स का जो है आपका MCQ, ये टोटल MCQ जो है आपके फ्रेंड भी पढ़ेंगे, तो जितना आप नंबर लाइएगा उतना नंबर जो है आपके दोस्त भी लाएंगे। तो कितनी यह खुशी की बात है जो दोनों दोस्त जो है बेस्ट टू बेस्ट परफॉर्मेंस देने वाले हैं। चलिए तीसरा क्वेश्चन, चौथा क्वेश्चन हम देखेंगे यहाँ पे कि साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन थे? साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कौन थे? Leo Tolstoy, Maxim Gorky, Lenin या कार्ल मार्क्स। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा, इसका राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कार्ल मार्क्स ने। Option number D Karl Marx. Okay, साम्यवादी घोषणा पत्र के लेखक कार्ल मार्क्स जी थे, ऑप्शन नंबर डी। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर पांच, बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? बोल्शेविक क्रांति कब हुई थी? ऑप्शन दिया है फरवरी 1917 में, ऑप्शन बी दिया है नवंबर 1917 में, ऑप्शन सी दिया है 1917 में, ऑप्शन डी दिया है 1905 में। चलिए हाँ बहुत बढ़िया, इसका राइट आंसर होगा नवंबर 1917 में। चलिए आगे देखेंगे या नवंबर मिला दीजिएगा ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, चलिए आगे क्वेश्चन है कि वेस्ट लियोक्स की संधि किस देशों के बीच हुई थी? ऑप्शन दिया गया है रूस और इटली के बीच, ऑप्शन बी दिया है रूस और फ्रांस के बीच, ऑप्शन सी दिया है रूस और इंग्लैंड के बीच, ऑप्शन डी दिया है रूस और जर्मनी के बीच। वेस्ट लिटोवक्स संधि किसके बीच हुई थी? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि रूस और जर्मनी के बीच हुई थी। ठीक है, चलिए फिर आगे हम चलते हैं क्वेश्चन संख्या, चलिए क्वेश्चन संख्या सात हम देखेंगे। यहाँ पे क्या दिया है? रूस में जार का अर्थ क्या होता है? रूस में जार का अर्थ क्या होता है? ऑप्शन दिया गया है पीने का बर्तन, ऑप्शन बी दिया गया पानी रखने की मिट्टी का पात्र, या रूस की सामंत या रूस की सम्राट। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर डी, यानी रूस का सम्राट। रूस में जार का अर्थ होता है रूस का सम्राट। चलिए आगे क्वेश्चन हम देखेंगे, फिर आगे क्वेश्चन देख लेंगे आठ नंबर। आठ नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है गाइस? यहाँ से हम आठ नंबर क्वेश्चन बिल्कुल ध्यान से देखेंगे और सावधानी पूर्वक देखेंगे। रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? रूस में कृषक दास प्रथा का अंत जो है कब हुआ है? चलिए बहुत बढ़िया, हाँ रूस में कृषक दास प्रथा का अंत कब हुआ? तो ऑप्शन दिया गया है उन्नीस सौ, अठारह सौ इकसठ, अठारह सौ बासठ, अठारह सौ तिरसठ, अठारह सौ चौसठ।
चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए, यानी अठारह सौ इकसठ ईस्वी में, अठारह सौ इकसठ ईस्वी में। ओके, चलिए आगे चलते हैं, फिर क्वेश्चन संख्या देखते हैं नौ नंबर क्वेश्चन। नौ नंबर क्वेश्चन जो बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है और कई बार जो है एग्जाम में आपके यह पूछ दिया गया है, नौ नंबर क्वेश्चन और दस नंबर क्वेश्चन। तो नौ और दस क्वेश्चन बिल्कुल मिस मत करिएगा, क्योंकि नौ और दस क्वेश्चन जो है बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट भी है, आपके लिए बहुत खास है। तो यहाँ देखेंगे क्वेश्चन नंबर भाई नौ कि साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग जो है कहाँ हुआ था? ऑप्शन आपके सामने है, रूस में हुआ था, जापान में हुआ था, या चीन में हुआ था, या क्यूबा में हुआ था। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो जाएगा? साम्यवादी शासन का पहला प्रयोग कहाँ हुआ था? तो रूस में, जापान में, चीन में या क्यूबा में। चलिए तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यानी कि रूस में हुआ था। ठीक है, आगे चलेंगे क्वेश्चन, लाल सेना का गठन किसने किया था? लाल सेना का गठन किसने किया था? ऑप्शन जो आपके सामने है, कार्ल मार्क्स ने, स्टालिन ने, ट्रॉट्स्की ने, केसरकी ने। चलिए इसका राइट आंसर मुझे आप दे दीजिए। कार्ल मार्क्स, स्टालिन, ट्रॉट्स्की, किरसकी। इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? चलिए इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी, यानी ट्रॉट्स्की ने। चलिए आगे देखते हैं क्वेश्चन संख्या ग्यारह कि दास कैपिटल किसकी रचना है? दास कैपिटल किसकी रचना है? ऑप्शन दिया है कार्ल मार्क्स ने, लेनिन ने, बिस्मार्क ने या गांधी ने। इसका राइट आंसर मुझे आप दे सकते हैं। दास कैपिटल किसकी रचना है? चलिए इसका राइट आंसर होगा कार्ल मार्क्स की। ऑप्शन नंबर जो है ए इसका राइट आंसर होगा। आगे देखते हैं क्वेश्चन, लेनिन की मृत्यु कब हुई? लेनिन की मृत्यु जो है कब हुई? इसका राइट आंसर मुझे आप दे सकते हैं 1921 में, 1922 में, 1923 में या 1924 में। लेनिन की मृत्यु। चलिए लेनिन की मृत्यु जो है 1924 ईस्वी में हुई है। ऑप्शन नंबर डी जो है इसका राइट आंसर होगा। चलिए तेरह नंबर क्वेश्चन देखेंगे, यूरोपियन साम्यवादी कहाँ कौन नहीं था? यूरोपियन साम्यवादी कौन नहीं था? ऑप्शन दिया गया है लुई कला, सेठ साइमन, कार्ल मार्क्स या रॉबर्ट ओवेन। यूरोपियन समाजवादी कौन नहीं था? तो हाँ, यूरोपियन समाजवादी जो है कार्ल मार्क्स शायद नहीं था। कार्ल मार्क्स, ऑप्शन नंबर जो है सी होगा इसका राइट आंसर। आगे चलते हैं क्वेश्चन संख्या, कार्ल मार्क्स का जन्म किस वर्ष हुआ था? कार्ल मार्क्स का जन्म किस वर्ष हुआ था? 1915 में, 1918 में या 1925 में या 1938 में?
कार्ल मार्क्स का जन्म, चलिए कार्ल मार्क्स का जन्म जो है उन्नीस सौ सॉरी अठारह सौ अठारह में हुआ था। चलिए आगे चलते हैं, क्वेश्चन संख्या देखेंगे यहाँ पे पंद्रह। प्रथम इंटरनेशनल की इंटरनेशनल की स्थापना किस वर्ष हुई? प्रथम इंटरनेशनल की स्थापना कब हुई? अठारह में, अठारह सौ सड़सठ में, अठारह में, अठारह सौ नवासी में। प्रथम इंटरनेशनल की स्थापना कब की गई थी? चलिए प्रथम इंटरनेशनल की स्थापना जो है अठारह ईस्वी में की गई थी। अगर अभी तक लाइक आपने वीडियो को नहीं किया है तो प्लीज आप लोग लाइक कर दे और साथ में चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दे। चलिए सोलह नंबर क्वेश्चन, लेनिन की मृत्यु किस वर्ष हुई थी? 1920 में, 1922 में, 1923 में या 1924 में? लेनिन की मृत्यु कब हुई थी? लेनिन की मृत्यु जो है कब हुई थी? 1920, 1920, 22, 23 या 24? चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, यानी 1924 ईस्वी में हुई थी। चलिए आगे चलते हैं सत्रह नंबर क्वेश्चन, लेनिन की नई आर्थिक नीति किस वर्ष लागू की गई? लेनिन की नई आर्थिक नीति किस वर्ष लागू की गई थी? ऑप्शन जो दिया गया है आपके सामने दिया गया है कि 1905 में, 1917 में, 1921 में या 1924 में। लेनिन की नई आर्थिक नीति कब घोषणा की गई थी? 1905, 1917, 1921 में की गई थी। ऑप्शन नंबर सी 1921। चलिए आगे चलते हैं क्वेश्चन, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का प्रकाशन किस वर्ष हुआ था? किस वर्ष किया गया था? कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो का प्रकाशन किस वर्ष किया गया था? अठारह सौ चौरासी में, अठारह सौ अड़तालीस में, अठारह सौ चौसठ या अठारह सौ सड़सठ? इसका राइट आंसर मुझे आप दे सकते हैं। चलिए अठारह सौ चौरासी, सॉरी चौरासी, अठारह सौ अड़तालीस या अठारह सौ चौसठ या अठारह सौ सड़सठ, तो अठारह सौ जो है अड़तालीस में हुआ था। ऑप्शन नंबर यहाँ हो जाएगा आपका बी। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन यहाँ देखेंगे हम कि अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? अप्रैल थी, अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? ऑप्शन है लेनिन ने, ट्रॉट्स्की ने, स्टालिन ने या मार्क्स ने। इसका राइट आंसर मुझे दे सकते हैं। अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? चलिए अप्रैल थीसिस किसने तैयार की थी? तो लेनिन ने। इसका आंसर होगा राइट ए। चलते हैं आगे, सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह को बोल्शेविक क्रांति के नेतृत्व किसने किया था? ऑप्शन दिया गया है ट्राइसलिन ने, लेनिन ने, ट्रॉट्स्की ने या सुखवेचवे ने।
चलिए तो इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? सात नवंबर उन्नीस सौ सत्रह के बोल्शेविक क्रांति के नेतृत्व किसने किया था? स्टालिन ने, लेनिन। तो ऑप्शन बी यानी लेनिन ने किया था इसका। चलिए इक्कीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि माँ उपन्यास के लेखक कौन थे? माँ उपन्यास के लेखक कौन थे? प्लेखानोव या टॉल्स्टॉय या गोर्की या तुर्गनेव। चलिए माँ उपन्यास के लेखक कौन थे भाई? प्ले खान प्लेखानोव, टॉल्स्टॉय या ग्रोकी या तुर्गमोर्ग। इसका राइट आंसर मुझे लग रहा है गोर्की। हाँ, इसका राइट आंसर हो सकता है ऑप्शन नंबर सी यानी गोर्की। चलिए आगे देखेंगे क्वेश्चन संख्या बाईस कि समाजवाद शब्द का प्रयोग पहली बार किसने किस वर्ष किया गया? समाजवाद शब्द का प्रयोग पहली बार किस वर्ष किया गया? ऑप्शन यहाँ दिया गया है उन्नीस सौ नवासी में, अठारह सौ सत्ताईस में, अठारह सौ तीस में या अठारह सौ तैंतीस में। चलिए इसका राइट आंसर मुझे दीजिए। समाजवाद शब्द का प्रयोग पहली बार किस वर्ष में किया गया था? चलिए इसका प्रयोग जो है अठारह सौ सत्ताईस ईस्वी में किया गया था, ऑप्शन नंबर बी। चलिए सत्ताईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि काम के अधिकार के संवैधानिक अधिकार के रूप में सबसे पहले कहाँ मिला? ऑप्शन दिया गया आपके पास फ्रांस ने, जर्मनी, इंग्लैंड या सोवियत संघ। हाँ, तो इसका राइट आंसर क्या हो सकता है गाइस कि काम के अधिकार के सन, संवैधानिक अधिकार किस रूप में पहले कहाँ किया गया था? तो फ्रांस में, जर्मनी में, इंग्लैंड में या सोवियत संघ में। चलिए इसका राइट आंसर क्या हो सकता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यानी कि जर्मनी में। चलिए अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन हम देखेंगे यहाँ पे, बहुत अच्छा क्वेश्चन। चेका क्या था? सेना की टुकड़ी या पुलिस की दस्ता या पदरी का वर्ग या श्रमिक वर्ग? चेका क्या था? सेना की टुकड़ी या पुलिस दस्ता या पादरी वर्ग या श्रमिक वर्ग। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे पास सेना की, सेना की जो है क्या टुकड़ी ना, सेना की टुकड़ी होगा, पुलिस, हाँ पुलिस दस्ता, पुलिस दस्ता, ऑप्शन नंबर बी पुलिस दस्ता। चलिए यहाँ देखेंगे हम क्वेश्चन नंबर उनतीस कि अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था? अप्रैल थीसिस किसने तैयार किया था? लेनिन ने, ट्रॉट्स्की ने, क्रेन्स्की ने या स्टालिन ने? इसका राइट आंसर क्या हो सकता है गाइस, जल्दी बताइए।
चलिए इसका राइट आंसर होगा लेनिन ने, ऑप्शन नंबर जो है ए होगा इसका राइट आंसर। उसके बाद चलते हैं तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे। तीस नंबर क्वेश्चन क्या बोल रहा है कि रासपुटिन कौन था? राष्ट्रपुतिन कौन था? समाज सुधारक, भ्रष्ट पादरी या दार्शनिक या वैज्ञानिक? रासपुतिन कौन था? राष्ट्र रासपुतिन कौन था? तो एक भ्रष्ट पादरी था, ऑप्शन नंबर बी। इकतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, रूस का पहला समाजवादी था। रूस का पहला समाजवादी था कौन था? लेनिन, ट्रांसलाइन, प्लेखनावे, स्टालिन। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर ए या लेनिन ने। आगे क्वेश्चन देखेंगे, रूस की नई आर्थिक नीति की शुरुआत किसने की? रूस की नई आर्थिक नीति की शुरुआत किसने की? ऑप्शन नंबर डी स्टालिन ने, क्रेनिंग ने या ट्रॉट्स्की ने। चलिए इसका राइट आंसर मेरा हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर मेरा बी। चलिए तैंतीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, रूस की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? रूस की बोल्शेविक क्रांति का नेतृत्व किसने किया था? केरेंस्की ने, ट्रांस्की ने, लेनिन ने या स्टालिन ने? चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर सी यानी लेनिन ने। चलिए चौंतीस नंबर क्वेश्चन देखें, उन्नीस सौ सत्रह की रूसी क्रांति के समय किस जार का शासक था? 1917 की रूसी क्रांति के समय किस जार का शासक था? ऑप्शन दिया गया है पीटर का, अलेक्जेंडर प्रथम का, निकोलस प्रथम का या निकोलस द्वितीय का। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी यानी निकोलस द्वितीय का। चलिए पैंतीस नंबर क्वेश्चन है कि 1917 की रूसी क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? 1917 की रूसी क्रांति का तत्कालीन कारण क्या था? ऑप्शन जार की निरंकुशता, प्रथम विश्व युद्ध, रूस की पराजय, रासपुतिन का भूमिका, किसानों का असंतोष। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरे पास ऑप्शन नंबर डी किसानों का असंतोष। चलिए आगे देखेंगे, विश्व में संपद साम्यवादी शासक की स्थापना सर्वप्रथम किस देश में हुई? इसका राइट आंसर मुझे दे सकते हैं रूस में, जर्मनी में, चिको क्वालिकियो में या प्लेड में।
अरे पैंतीस का शायद राइट आंसर मेरा नाम प्रथम रूसी क्रांति तत्कालीन, हाँ इसका जो है पैंतीस नंबर का राइट आंसर हो जाएगा मेरे पास बी, यानी कि प्रथम विश्व युद्ध में रूस का पराजय, तत्कालीन कारण रूसी क्रांति का। हाँ चलिए छत्तीस का राइट आंसर मुझे दे दीजिए। छत्तीस का राइट आंसर क्या हो जाएगा? Option number A. चलिए यहाँ देखेंगे क्वेश्चन कि समाजवादियों की बाइबिल किस किसे कहा जाता है? समाजवादियों की बाइबिल किसे कहा जाता है? ऑप्शन दिया है अप्रैल अप्रैल थीसिस को, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो को, या दास कैपिटल को, या सोशल कास्ट्रेज को। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरा ऑप्शन नंबर सी, या दास कैपिटल को। अड़तीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे कि समाजवादी दर्शन किस पर बल देता है? सामाजिक दर्शन जो है किस पे बल देता है? राजनीतिक समानता पर, नागरिक समानता पर, कानूनी समता पर, या आर्थिक समानता पर। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरा option number D, option number D आर्थिक समानता पर। चलिए उनतालीस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, कॉमिंटर्न की स्थापना का उद्देश्य क्या था? पहला ऑप्शन दिया गया है सैन्यवाद का प्रचार करना, क्रांति का प्रचार करना, पूंजीवाद का प्रचार करना, समाजवाद का प्रचार करना। चलिए इसका ऑप्शन हो जाएगा आप ऑप्शन नंबर बी, क्रांति का प्रचार करना। यहाँ देखेंगे अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस की स्थिति को मनाया जाता है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, काफी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस किस तिथि को मनाया जाता है। ऑप्शन जो है आपके सामने दिया है पहली फरवरी, एक फरवरी को, पहली मार्च को, पहली अप्रैल को, या पहली मई को। चलिए आप सभी हम जानते हैं कि मजदूर दिवस जो है एक मई को मनाया जाता है ना, ऑप्शन नंबर इसका डी हो जाएगा। चलिए यहाँ देखेंगे हम, कोल खोज की योजना किसने आरंभ की थी? कोल खोज की योजना किसने आरंभ की थी? ऑप्शन दिया है लेनिन ने, स्टालिन ने, निकिता खुश्चेव ने। चलिए इसका राइट आंसर मुझे दीजिए। हाँ तो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, स्टालिन ने। यहाँ से देखेंगे वैज्ञानिक समाजवाद का जनक किससे माना जाता है? सेठ साइन को, चार्ल्स फूरिये को, लुई वला को, या कार्ल मार्क्स को। चलिए इसका राइट आंसर रहेगा ऑप्शन नंबर डी, यानी कि कार्ल मार्क्स को।
चलिए 43 क्वेश्चन की फ्रांसीसी समाजवाद के विकास का जन्मदाता कौन थे? फ्रांसीसी समाजवाद के विकास के जन्मदाता कौन थे? ऑप्शन दिया गया है फ्यूरियल को, रॉबर्ट ओवन को, कार्ल मार्क्स को, सेठ साइन को। इसका राइट आंसर मुझे आप दे दीजिए। चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा मेरा 43 का ऑप्शन नंबर जो है डी, सेठ साइमन को। चलिए यहाँ देखेंगे वेजिन स्वाइलर उपन्यास के लेखक कौन थे? पहला ऑप्शन दिया गया आपके पास कि लियो टॉल्स्टॉय, इलोन तुर्गनवे, फयोदारे दास्तेविकी, मैक्सी गोर्की। इसका राइट आंसर मुझे दे सकते हो। चलिए इवान तुर्गनेव की, ऑप्शन नंबर बी। चलिए आखिरी क्वेश्चन जो है आपके सामने ही स्क्रीन पे है कि 1917 की पहली रूसी क्रांति किस नाम से जाना जाता है? बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये कि 1917 की पहली क्रांति रूसी क्रांति किस नाम से जाना जाता है? फरवरी की क्रांति, मार्च की क्रांति, अक्टूबर की क्रांति या नवंबर की क्रांति? चलिए इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए यानी फरवरी की क्रांति। चलिए आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप अपने दोस्तों में शेयर करिएगा और अभी तक आपने लाइक नहीं किया है तो जरूर लाइक बटन को दबा दीजिएगा। Thank you so much, bye bye, good night.